Hello my dear students, कैसे हैं आप सब लोग? आज भाई हम एक टॉपिक पर डिस्कशन करने वाले हैं। ये टॉपिक बहुत सारे बच्चों ने मुझसे पूछा है कमेंट करके, सर इसके बारे में बताओ कैसे किया जाए। भाई आज हम बात करेंगे कैसे पेपर को सॉल्व करें टू गेट मैक्सिमम मार्क्स, ठीक है, कि कैसे मैक्सिमम मार्क्स लाने के लिए हम पेपर को सॉल्व करें, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जब बच्चे पूछते हैं तो वो इसलिए भी रीजन है कि आप छह महीने से एक साल से अच्छे से तैयारी कर रहे हो और कभी-कभी एग्जामिनेशन हॉल में कुछ गलतियां करने की वजह से हमारे मार्क्स कम हो जाते हैं। मैंने बहुत सारे बच्चों से बात करी, उनका एक्सपीरियंस पूछा, वो बताते हैं कि सर कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो एग्जामिनेशन हॉल के निकलने के बाद ही याद आ जाते हैं कि इनका आंसर ये होगा, या फिर गेट तक बैठ जाते जाते अपने फ्रेंड से डिस्कस करते ही कुछ क्वेश्चंस के आंसर्स हमें याद आ जाते हैं कि यार इसका आंसर ये करना था, या तो मैंने ह्यूमन एरर्स की वजह से उनको गलत किया या वो मुझे याद थे लेकिन मैं वहां ठीक से क्वेश्चन को पढ़ नहीं पाया। और एक प्रॉब्लम बच्चों को आती है कि जब पेपर में क्वेश्चन दिया होता है तो हम पूरी इंस्ट्रक्शंस को पढ़ते ही नहीं है। कभी-कभी सिनोनिम्स के लिए अब हम जो एंटोनिम्स होते हैं उसके लिए सिनोनिम मार्क करके आ जाते हैं। तो ये सारी चीजों को कैसे बचा जाए, तो आज हम कुछ पॉइंट्स का डिस्कशन करेंगे आपके लिए, और जहां से आपको समझ आएगा कि हम कैसे अपनी गलतियों को अवॉइड कर सकते हैं और अपनी परफॉर्मेंस को एग्जामिनेशन हॉल में बूस्ट कर सकते हैं और मैक्सिमम क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं, कुछ पॉइंट्स पर नजर डालते हैं। सबसे पहली बात, रीड इंस्ट्रक्शंस केयरफुली। अब मैं आपसे ये तो नहीं कहूंगा कि जो पहले वाला पेपर होता है जहां टाइम और डेट सब कुछ लिखा हुआ है वहां आप पढ़े नहीं, लेकिन बाकी बेटा अंदर जब क्वेश्चन को सॉल्व करें तो हर क्वेश्चन की इंस्ट्रक्शंस को अच्छे से समझ लें। हमेशा हर क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले इंस्ट्रक्शंस को पढ़ना बहुत जरूरी होता है। अब आपके पेपर में तो डिविजन्स आते हैं, जैसे सिनोनिम्स हैं, टेन क्वेश्चंस हैं, तो दस बार इंस्ट्रक्शंस नहीं पढ़नी है, एक बार आपने पढ़ ली, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि इन क्वेश्चंस के साथ मुझे कैसे डील करना है। तो पहली बात ध्यान रखें, रीड इंस्ट्रक्शंस केयरफुली, क्योंकि इसको ना पढ़ने की वजह से कई बार एंटोनिम्स के आंसर सिनोनिम मार्क करके आते हैं। सिनोनिम का तो सिनोनिम ही मार्क होता है, लेकिन एंटोनिम्स के साथ गलतियां हो जाती हैं। तो हमेशा बेटा कोशिश करेंगे कि आप इंस्ट्रक्शंस को बिल्कुल प्रॉपर पढ़ेंगे और ढंग से बेटा इंस्ट्रक्शंस को पढ़ेंगे। दूसरा होता है स्किम थ्रू द पेपर, बिल्कुल सही बात है। अब जैसे पेपर को सॉल्व करना होता है तो आप पूछते हैं कि सर English पेपर को कैसे सॉल्व करें। मैं भी आपको बहुत सारे आइडियाज देता हूं, यहां से शुरू करें वहां से। जैसे हम एक बार बताते हैं कि आप वीजीआर फॉर्मूला लगा सकते हैं, सबसे पहले वोकैब होगा, फिर ग्रामर होगा, रीडिंग एबिलिटी होगा, ठीक है। तो स्किम थ्रू द पेपर का मतलब है कि आप एक बार पेपर पे पूरे पे नजर डाल लें शुरू से लेकर लास्ट तक। इससे ये बेनिफिट होगा कि जब आप पूरे 120 क्वेश्चन पे नजर डालेंगे ना तो आपको आइडिया मिल जाएगा कि कहां क्या दिया गया है, कहां ग्रामर है, कहां वोकैब है और कहां आपका रीडिंग एबिलिटी है। और एक बार पूरे पैसेज पर, मतलब क्वेश्चंस का लेवल नहीं पता करना है, आपको सिर्फ ये देखना है कि कौन-कौन से सेक्शंस कहां कहां दिए गए। तो एक बार पेपर को जरूर स्किम करें, पेपर पर नजर जरूर डालें कि क्या-क्या पेपर में आया है और पेपर जो है वो कौन सा सेक्शन कहां दिया गया, ठीक है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं प्रियोरिटाइज क्वेश्चंस। ये वो कॉन्सेप्ट है जो मैं बताना चाह रहा था। अब क्वेश्चंस को कैसे प्रियोरिटाइज करें? देखो, हर सब्जेक्ट में प्रियोरिटी अलग-अलग होती है। जैसे आपका कोई सब्जेक्ट है, उसका कोई टॉपिक आपका स्ट्रांग है, तो हम सबसे पहले स्ट्रांग जगह से क्वेश्चंस के आंसर देते हैं। उससे दो चीजें होती हैं, साइकोलॉजिकल मुझे बूस्ट मिल जाता है कि भाई मुझे ये सेक्शन आता है, ठीक है, तो जो लूज वाला सेक्शन है मैं उस पर भी अपना कॉन्फिडेंस शो कर सकता हूं। तो इसीलिए प्रियोरिटाइज करने का तरीका ये होता है कि हमेशा उस सेक्शन को ऑप्ट करें जहां से आप चीजें कर सकते हैं, क्योंकि एग्जामिनेशन हॉल में यदि एक बार भी बेटा आपका कॉन्फिडेंस डगमगाया तो आप यकीन माने आप मार्क्स को कम ही करने वाले हो। तो कॉन्फिडेंस को मेंटेन करना है, बना के रखना है। और कॉन्फिडेंस कब बनता है? जब मैं सही जगह से शुरू करता हूं, प्रॉपर स्ट्रॉन्ग और प्रॉपर स्ट्रेटजी के साथ शुरू करता हूं, ठीक है। तो प्रियोरिटाइज करना है क्वेश्चंस को। अब इसको क्वेश्चन से अच्छा होगा कि मैं अगर आपको अपना प्रियोरिटाइज करने का तरीका बताऊं तो जो वोकैब है ना वो लर्निंग सेक्शन है, मतलब वो मुझे सिर्फ याद करनी होती है, वो कैलकुलेटिव एस्पेक्ट नहीं है कि मुझे वोकैब याद नहीं आ रही है तो यदि मैं इस क्वेश्चन को मार्क कर दूं और जब मैं दोबारा इस क्वेश्चन पे आऊंगा तो मुझे वोकैब याद आ जाएगी, ऐसा बिल्कुल नहीं है। वोकैब एक बार का ही क्वेश्चन है, अगर एक बार में सॉल्व हुआ तो होगा, नहीं हुआ तो नहीं होगा। मतलब समझ गए ना मेरी बात। ग्रामर का कोई क्वेश्चन आपसे सॉल्व नहीं हुआ, बात समझे, you can just give some time to that question, आप आगे जा सकते हैं और बाद में आकर उसको दोबारा से रिचेक कर सकते हैं। वोकैब फाइनल है, बस आप इतना कर सकते हो कि अपने सारे आंसर्स को एक बार दोबारा से आ, देख सकते हैं कि कहीं मैंने गलती से कोई आंसर गलत तो मार्क नहीं कर दिया है, लेकिन वो कैलकुलेटिव नहीं है कि दोबारा से आएंगे तो सॉल्व हो जाएगा। तो अगर मैं कहूं कि कैसे आप पेपर को प्रियोरिटाइज करें, तो सबसे पहले तो आप वोकैब को सॉल्व करें, क्योंकि वो पूरा लर्निंग सेक्शन है। You have learned all the words, okay, and that's why you are marking the answers. और उसके बाद आप कोशिश करें ग्रामर पे जाने की, और सबसे बाद में आप करें रीडिंग एबिलिटी पे काम, क्योंकि रीडिंग एबिलिटी एक टाइम कंज्यूमिंग कॉन्सेप्ट होता है। यदि मैं यहां छोटा सा आपको टाइम के बारे में भी बताता चलूं तो वो अच्छा होगा। अगर मैं टाइम को देखूं तो मुझे पता है 40 क्वेश्चंस वोकैब के और एवरेज 40 क्वेश्चंस बेटे ग्रामर के, ये करीबन 80 क्वेश्चंस बैठते हैं। इनको हमें एक घंटे के आसपास सॉल्व करना होगा और बाकी के जो आपके 40 क्वेश्चंस हैं आप उन्हें 40 से 50 मिनट तक दे सकते हैं। तो मैं ये टाइम का अगर आपको वेरिएबल बताऊं तो टाइम ऐसे काम कर सकते हैं, यानी कि आप टाइम भी डिसाइड कर सकते हैं कि ग्रामर और वोकैब के ज्यादा क्वेश्चन को कम टाइम में सॉल्व करना है क्योंकि वो टाइम कंज्यूमिंग है ही नहीं, और अगर हमारा रीडिंग एबिलिटी है तो मुझे उसे प्रॉपर टाइम देना होगा सॉल्व करने के लिए, ठीक है। तो हमेशा पेपर में कोशिश करें कि you have to prioritise your questions, your sections, कि किस सेक्शन को पहले सॉल्व करना है। तो अगर हम पेपर को स्किमिंग कर लेते हैं तो ये काम करने में हमें थोड़ी सी आसानी हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं टेक कैलकुलेटिव रिस्क। देखो ऐसा कोई पेपर हो ही नहीं सकता है जो बिना रिस्क के होता हो। आप सब जानते हैं जितना ज्यादा रिस्क होगा बेटा उतनी ही ज्यादा चीजें बेनिफिशियल भी होंगी, ठीक है। More risk you take more benefits you get, ठीक है। तो बात यहां है कि रिस्क तो लेना ही होगा, लेकिन यार रिस्क भी तो दो तरीके के होते हैं ना। एक रिस्क होता है हम कहीं खड़े हैं, किसी ने कहा कूद जाओ, मैं कूद गया, एक ये रिस्क होता है, मुझे पता ही नहीं था कि खाई कितनी गहरी थी। एक रिस्क होता है कि मुझे पता है कि मैं छह फीट आठ फीट तक कूद सकता हूं या दस फीट तक कूद सकता हूं या चार फीट कूद सकता हूं, ठीक है। तो मैंने खड़े होकर देखा कि यहां से मैं कितना नीचे गिरूंगा, दैट्स कॉल्ड कैलकुलेटिव रिस्क, ठीक। ये रिस्क आप हमेशा लें, लेकिन वो कैलकुलेटिव होना चाहिए। मुझे ये नहीं समझ आ रहा क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, मुझे ये नहीं समझ आ रहा है कि चारों जो ऑप्शंस मुझे दिए गए हैं ये चारों ऑप्शंस क्या कहते हैं, और मैं फिर भी उस क्वेश्चन का आंसर दे रहा हूं। बिल्कुल गलत होगा, आप कभी ऐसे क्वेश्चंस का आंसर ना दें, क्योंकि अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारने वाली बात है। कैलकुलेटिव रिस्क होता है, मुझे क्वेश्चन समझ आ गया, ऑप्शंस में से मुझे एलिमिनेशन समझ आ रहा है कि एक या दो आंसर नहीं होगा, तो मैं वहां कैलकुलेटिव रिस्क ले सकता हूं। अगर एक आंसर नहीं है तो तीन में कैलकुलेटिव रिस्क होगा, दो नहीं है तो भाई दो में कैलकुलेटिव रिस्क होगा। तो कैलकुलेटिव रिस्क लेना बनता है और आप कैलकुलेटिव रिस्क जरूर लें। तो इसीलिए सेक्शंस को जब भी सॉल्व करें तो आप बेटा रिस्क लेते जाएं और अपने कैलकुलेटिव रिस्क पे ध्यान रखें। तो मैंने क्या कहा है कि ऐसा ना हो कि क्वेश्चन नहीं आता है सॉल्व कर दिया, टेक कैलकुलेटिव रिस्क, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ, नेक्स्ट बात करते हैं बेटा फ्लैग एंड रिटर्न। एक ये गलती एग्जाम में बहुत होती है, क्योंकि जो क्वेश्चंस होते हैं ना वो आपको टेम्प्ट करते हैं। भाई किसी भी क्वेश्चन को छोड़ने का मन कैसे कर सकता है? मेरे सामने कोई क्वेश्चन है और हाउ इज इट पॉसिबल कि मैं उसे छोड़ के भाग जाऊं? यार मैं पढ़ के आया हूं, छह महीने एक साल मैंने तैयारी करी है, ऐसा कैसे पॉसिबल है कि बस मैंने क्वेश्चन देखा और मैं भाग लूं कि डिफिकल्ट है? नहीं, मैं वहां टाइम तो जरूर दूंगा। यही वो ट्रैप है जहां बच्चे फंसते हैं। कभी-कभी कुछ क्वेश्चंस हमें ऐसे लगते हैं कि बस मैं सॉल्व करने के वर्ज पे हूं, लेकिन मैं देख रहा हूं कि मैंने उसको एक बार सॉल्व किया नहीं समझ आया, दोबारा सॉल्व किया नहीं समझ आया, और मुझे पता होने ही वाला है। तो ऐसे क्वेश्चंस बेटा आप ट्रैप में जब फंस जाते हैं तो क्योंकि टाइम सबसे बड़ी चीज है एग्जाम में, तो आप उसको वही रोक दें, उसको फ्लैग कर दें, ठीक है, उसको सर्कल बना के मार्क कर दें और अगले क्वेश्चंस पे बढ़ जाएं, क्योंकि आप उसे बार-बार अटेम्प्ट करते रहोगे, कोई छोटी सी चीज है जो आप मिस कर रहे हो और वो बार-बार होगी, क्योंकि एग्जाम में ना आप खुद को रिवाइव नहीं कर सकते। बात समझ गए? तो इसीलिए फ्लैग एंड रिटर्न वाला कॉन्सेप्ट हमेशा याद रखें। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि कोई क्वेश्चन आपको परेशान कर रहा है, मतलब वो सॉल्व होने और ना होने के बीच में आपको परेशान कर रहा है, आपका टाइम कंज्यूम कर रहा है, तो तभी बेटा बिल्कुल बिल्कुल एकदम तभी एक डिसीजन लें, ओके, और उस क्वेश्चन को फ्लैग करें और आगे बढ़ जाएं।
वरना ऐसे क्वेश्चन आपका टाइम खराब कर देंगे और उससे ये प्रॉब्लम होगी कि आगे वाले आने वाले आसान क्वेश्चंस को आप ढंग से अटेम्प्ट नहीं कर पाओगे, या फिर आप उनमें जल्दबाजी करोगे तो आसान क्वेश्चंस भी गलत होने लग जाएंगे। तो फ्लैग एंड रिटर्न का कॉन्सेप्ट हमेशा याद रखें कि क्वेश्चन पे आपको फ्लैग मार्क करना है और फिर वापस आकर उसको दोबारा सॉल्व करना है, ठीक है। मैनेज योर पेस, एक चीज हमेशा ध्यान रखो, क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो तो पेस को मैनेज करें। वॉच आपके पास है तो आप हमेशा ये देखें कि कितने टाइम में आपने कौन सा सेक्शन सॉल्व किया है, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ना, पेपर में हम एनग्रेन्ड हो जाते हैं, मतलब इतनी बुरी तरीके से खो जाते हैं कि हमें याद ही नहीं रहता कि टाइम का क्या हुआ है, और फिर कोई हमें बराबर में से बताता है बस पंद्रह मिनट रह गए और मुझे एकदम याद आ रहा है अरे फिफ्टीन मिनट्स या थर्टी मिनट्स और मेरा तो इतना सारा पेपर पेंडिंग है, अब मैं क्या करूंगा, कुछ भी करूंगा, जल्दी जल्दी आंसर मार्क करूंगा, ठीक है। तो हमेशा एक ट्रैक बेटा ओपन, मतलब एकदम ओपन माइंड रखें और ट्रैक रखें अपने माइंड को बेटा हमेशा सेट रखें टाइम के साथ में, क्योंकि मैनेज करनी है अपनी पेस को, ठीक। अब बच्चे कहते हैं कि एग्जाम में कैसे पेस मैनेज होगा, तो ये सारी चीजें कभी एग्जामिनेशन हॉल में नहीं सीखी जाती हैं। इसके लिए आपको सजेस्ट किया जाता है कि आप ज्यादा से ज्यादा मॉक टेस्ट दें, प्रीवियस ईयर पेपर्स बनाएं, और जो आपका गिवन टाइम होता है, जो भी आपका परफेक्ट टाइम है कि दो घंटे का आपका टाइम है, एक सौ बीस क्वेश्चन है, उसी टाइम के अंदर क्वेश्चन पेपर को आप सॉल्व करने की कोशिश करें। तब आप देखेंगे कि आपको ये परफेक्ट समझ आ जाता है कि क्या आप सचमुच में एक सौ बीस क्वेश्चन दो घंटे में सॉल्व कर पाते हैं, नहीं कर पाते हैं। तो हमेशा अपने जो पेस है उसको बना के रखें। नेक्स्ट बात करते हैं स्टे काम एंड फोकस्ड, बहुत जरूरी आइडिया। कभी-कभी पहले पांच क्वेश्चन इजी आ जाते हैं और मैं कहता हूं आज तो हो गया काम, बाहुबली स्टाइल, ठीक है। फिर बाद में क्वेश्चन आ गए तो हम परेशान हो गए, यार ये तो डिफिकल्ट हो गया। कभी-कभी मैंने पांच क्वेश्चन देखे और किसी वजह से मेरे वो सॉल्व नहीं हुए और मैंने तभी ये डिसाइड कर लिया आज का पेपर बहुत डिफिकल्ट है। तो यहां दो बातें हैं। पहली बात, अगर पेपर डिफिकल्ट है तो वो सिर्फ आपके लिए नहीं बना है, मतलब आपके बराबर में जो इंसान पेपर दे रहा है उसके पास भी वो सेम पेपर है। तो सबसे पहले तो आपको इस बात को एक्सेप्ट करना होगा कि अगर आपको पेपर पढ़ने के बाद डिफिकल्ट लग रहा है तो you are not the only one, ठीक है, तुम अकेले नहीं हो, सबके लिए डिफिकल्ट है और जो कट ऑफ होगी वो डिप कर जाएगी। एक बात ये हमेशा एक्सेप्ट करें, कभी ये ना सोचें मुझे पेपर बहुत डिफिकल्ट लग रहा है बाकियों को आसान लगेगा, ऐसा नहीं है। तो अगर पेपर डिफिकल्ट है तो वो सबके लिए है, मॉडरेट है सबके लिए, इजी है सबके लिए। तो इसीलिए हमेशा बेटा क्वेश्चन गलत हो रहे हैं, शुरू वाले सॉल्व नहीं हो पा रहे, तो अपने कॉन्फिडेंस को लूज ना करें। Always stay calm and composed. और फिर वही बात है, काम एंड कंपोज रहें, फोकस्ड रहें, क्योंकि जो पेपर है वो एक सौ बीस क्वेश्चन के बाद ही कोई डिसाइड कर सकता है कि पेपर इजी था, मॉडरेट या डिफिकल्ट था। अगर आप मुझसे भी पूछेंगे सर पेपर कैसा था, तो पहले पांच क्वेश्चन अगर मेरे पढ़ाए हुए आ जाएं तो मैं तभी नहीं कह सकता था इजी है, या मेरा पढ़ाया हुआ पहले दस क्वेश्चन नहीं है तो मैं नहीं कहूंगा डिफिकल्ट था। इसका मतलब बात एकदम सही है कि स्टे काम एंड फोकस्ड बेटा, बिल्कुल आपको लास्ट तक एक सौ बीस क्वेश्चन जब आप सॉल्व करेंगे वहां तक आपको काम रहना, एकदम फोकस्ड रहना, ठीक है। तो कभी भी जल्दबाजी में बेटा कोई डिसीजन आप बिल्कुल भी ना लें, ठीक।
चेक योर अनआंसर्ड क्वेश्चंस। देखो ये वो टाइम है जब आप कहते हो फ्लैग एंड रिटर्न है या कुछ क्वेश्चंस आपने आंसर नहीं दिए, तो चेक योर अनआंसर्ड क्वेश्चंस। लेकिन इसके लिए सबसे बड़ी बात है आपकी स्पीड। मेरी बात समझे? ये जो हमने कहा था ना मैनेज योर पेस, ये मैनेज योर पेस बेटा सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर आपकी पेस मैनेज्ड है और आप बेटा 120 क्वेश्चन को दो घंटे के अंदर अंदर 10 मिनट, 5 मिनट या 20 मिनट बटा के सॉल्व कर लेते हैं, तो उस टाइम को आप उन क्वेश्चंस पे आप दे सकते हैं जो बेटा अनआंसर्ड है। समझ गए मेरी बात? क्योंकि आपको तो पता है कि अगर आपको पूरा पेपर सॉल्व करना है, पूरे 120 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, तो आपको दो घंटे की जरूरत है। अब आपने 20 क्वेश्चन छोड़ दिए तो उन 20 क्वेश्चन का टाइम भी तो आपको बच गया ना, तो आप उन क्वेश्चंस को दोबारा से देख सकते हैं। ठीक है, तो चेक योर अनआंसर्ड क्वेश्चन। तो ये काम बाद में करेंगे, अनआंसर्ड क्वेश्चंस, इससे पहले क्या होगा, फ्लैग वाले क्वेश्चंस, फिर अनआंसर्ड क्वेश्चन। मैं इनको तब देखूं जब मेरा पूरा पेपर अटेम्प्ट हो जाए। ठीक, नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट आ जाओ बेटा। और स्टे पॉजिटिव, बस ये मेरा लास्ट आपके मैसेज होगा, stay positive throughout your exam, क्योंकि आपने मेहनत की है। हैव कॉन्फिडेंस इन योरसेल्फ। ये लाइन बहुत बार सुनी होती है, आसान सी लाइन है, लेकिन सब कुछ है, पूरी मेहनत का सार है। क्योंकि आपने जितना दिया है ना, हंड्रेड परसेंट आपको उसका वापस मिलेगा, कोई रखने वाला नहीं है। मेरी बात समझ गए? अगर आपने जितनी मेहनत की है ना, आपको उसका पूरा हंड्रेड परसेंट वापस मिलेगा। और वो जितनी आपने मेहनत की है वो हंड्रेड परसेंट आपके लिए फोर्टी परसेंट हो सकता है, फिफ्टी परसेंट हो सकता है, वो आपके लिए एटी परसेंट हो सकता है। लेकिन आप ये यकीन माने कि इस यूनिवर्स में ना कोई आपकी कोई चीज रखता नहीं है। आप जितना देंगे उतना आपको एज अ टिज वापस मिल जाएगा। तो इसलिए इस पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ एग्जाम दें कि मैंने जितनी तैयारी की है, जितनी मैंने मेहनत की है, आंखें भाई शीशे के सामने खड़े होके आंखों में आंखें डाल के बात के बात करो, जितनी आपने मेहनत की है आपको हंड्रेड परसेंट उतना ही मिलेगा, ना उससे ज्यादा मिलेगा ना ही उससे कम मिलेगा। ठीक है, तो अपने ऊपर बेटा पूरा कॉन्फिडेंस रखें। तो ये आज के इस वीडियो का सार था। एक बार मैं आपको बता दूं सारे पॉइंट्स क्या हैं, रीड इंस्ट्रक्शंस केयरफुली, अच्छे से चीजें पढ़ें, स्किम थ्रू द पेपर, एक बार पेपर को जरूर देख लें, प्रियोरिटाइज करें क्वेश्चंस को कि कहां से शुरुआत करनी है, किस सेक्शन को पहले करना है, कैलकुलेटिव रिस्क लेना कभी ना भूलें, लेकिन आप मतलब आंख बंद करके आंसर मार्क ना करें। फ्लैग एंड रिटर्न है, कोई क्वेश्चन आपको ट्रैप कर रहा है, फ्लैग कर दो, आगे बढ़ो, वापस आके दोबारा सॉल्व करो। मैनेज योर पेस, टाइम का ध्यान रखें throughout the paper, stay calm and composed, ज्यादा नर्वस होने की जरूरत नहीं है, ओवर कॉन्फिडेंस में आने की जरूरत नहीं है। Check for unanswered questions, unanswered questions को एक बार फिर से चेक करें और stay positive, have confidence in yourself. तो भाई ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप मेरे साथ जुड़े रह सकते हैं। मेरा नाम है Dr Amit Shishodia और बेटा आप हमारे चैनल को फॉलो करें, Embibe Achieve Defence Exams। Keep imbibing, keep learning. जय हिंद माय डियर स्टूडेंट्स।
Keep imbibing. We believe in you.